लंबे समय तक गलत खान पान, कंप्यूटर पर लंबे समय तक काम करना, त्वचा का रूखापन, ज्यादा रोना, या फिर नेंज की कमी, शारिजिक या मानसिक तनाफ, या फिर उमर बढ़ने के साथ भी हमारी आँखों के नीचे काले घेरे पढ़ जाते हैं तो दोस्तों अगर आपके आँखों के चारों तरफ काफी काले घेरे हैं, या फिर आपके आँखों के पास जुरियां पढ़ गई हैं, तो फिर ये वीडियो आपके लिए है, इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे है चूग घरे लूनुसकों के बारे में बताने जा रही हूँ जो कि आपकी आँखों के चारों तरफ पड़े काले घेरों को और जुरियों को बिल्कुल गायब कर देंगे, आईए दोस्तों बिना देरी के जानते हैं क्या है वो घरे लूनुसके नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल पे आपका स्वागत है इस वीडियो को आगे देखने से पहले प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपसे मेरी इस तरह की यूसफुल वीडियो मिस ना हो और आप तभी तो जानते हैं कि सब्सक्राइब करना विल्कुल फ उसका आपको बताऊंगी लेकिन उससे पहले हम कुछ उपायों की बात कर लेते हैं जो कि आखों के काले घेरे हटाने के लिए बहुत ही जरूरी हैं दोस्तों आखों के काले घेरे दूर करने के लिए सबसे पहले आपको अपने खान फान में बदलाफ करना होगा और आपको संतुलित अहार लेना होगा आप अगर जंक फूट खाते हैं आपको उसे छोड़ना होगा आप अच्छा खाना खाईए ताकि आपको पूरे पोशक तत्वों मिल पाएं आपकी बॉड़ी में किसी भी तरह के वाइटमिन्स या मिनरोस की कमी ना रहें तुसरा सबसे काले घेरे पढ़ जाते हैं और आँखों के आसपास की स्किन के पास ऑक्सिजन की कमी के कारण आँखों की स्किन पतली हो जाती है जिसकी वज़े से जुरियां पढ़ने का खत्रा भी पढ़ जाता है तो आप कम से कम 8-10 घंटे की नींत जरूर लें दोस्तो अब बारी आती जो की आपके काले घेरों को बिल्कुल दूर कर देगा दोस्तो ये सीरम आप बहुत ही असानी से घर पे बना सकते हैं और इसे लंबे टाइम के लिए आप स्टोर भी कर सकते हैं तो इसके लिए हमें सिर्फ दो प्रोड़क्स की जुरूरत होगी तो सबसे पहला प्रोड़क अंडर आई सीरम को बनाने के लिए यहाँ पर हम दूसरा इंग्रेडिन्ट यूज करने जा रहे हैं अलोवेरा जेल क्योंकि अलोवेरा जेल में पाय जाते हैं भरपूर मातरा में वाइटमिन्स और मिन्रोल्स जो की हमारी स्किन को बहुत हेल्दी बनाने में मदद करते हैं उनको बनाने के लिए मैंने एक बॉल ले लिया है और उसमें मैं आज़ा चमच बादाम तेल डाल रही है तो मुस्पे डालेंगे थोड़ा सा अलोवेरा जेल अब इसको आप अच्छी तरह से मिस्ट कर लीजिए आप थोड़ा सा अलोवेरा जेल ओड डाल सकते हैं आपको बत इस जिस का ध्यान रखना है कि ये सीरम ना ही बिल्कुल पतला हो ना ही गाड़ा आप इस सीरम की ज़्यादा मातरा बना के एक एर टाइट कंटेनर में से स्टोर करके भी रख सकते हैं ये सीरम कम से कम 20 से 30 जिन तक बिल्कुल स्वरक्षित रहेगा और आपको इस जिस का ध्यान रखना है कि ये सीरम आपको रोज रात सोने से पहले अपने आखों के काले घेरोग पर लगाना है और सरकुलर मोशन से आखों के चारो तरफ की स्किन पर हलके हाथों से मसाज करनी है करना होगा आप चाहें तो दिन में भी इसे कर सकते हैं ऐसा करने से आपको बहुती अदबूत रिजल्फ मिलेंगे और आप देखेंगे कि तीन से साथ दिनों के अंदर ही आपके आँखों के काले किरे बहुती हलके पढ़ते जा रहे हैं और आपकी धसीवी आँखे काफी ठी में मुझे बता सकते हैं और इस वीडियो को शियर कर दीजिए अपने फ्रेंड सर्कल में अपनी फैमिली में ताकि वो भी इस वीडियो का भरपूर फायदा उठा सकें अंत में इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो अपना ध्यान रखिए दोस्तों बाबाई